हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Skosalia education में। और आज हम लेकर आए हैं एक नई वीडियो जिसमें हम जानेंगे भाषा के बारे में, यानी कि भाषा भाषा क्या होती है, भाषा किसे कहते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं, हमने क्वेश्चन बनाया है भाषा किसे कहते हैं। तो इसका आंसर हमारे पास रहेगा, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने विचार लिखकर या बोलकर दूसरों के सामने प्रकट कर सकते हैं और दूसरों के विचार समझ सकते हैं। यानी कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने विचार दूसरों को बता सकते हैं कि भाई किसी भी मामले में मेरे ये विचार हैं या मैं ये बोल रहा हूँ, और दूसरों के हम समझ सकते हैं। उस साधन को हम भाषा कहते हैं, उस माध्यम को हम भाषा कहते हैं। यानी कि सिंपल शब्दों में हम कह सकते हैं कि वह साधन जिससे हम अपने विचार किसी को बोलकर या लिखकर दूसरों को बता सकें और दूसरों के विचार हम जान सकें कि दूसरा क्या कहना चाहता है और समझ सकें, उस साधन को ही हम भाषा कहते हैं। हमारी भाषा Hindi है, जैसे कि हम Hindi बोलते हैं तो वो हमारी भाषा है, हमारी भाषा Hindi है। कहीं पे अंग्रेजी बोली जाती है, उन लोगों की भाषा अंग्रेजी है। कोई तमिल में बात करता है तो उनकी भाषा तमिल है। तो यानी कि जिससे, जिस साधन के द्वारा हम अपने विचार प्रकट करते हैं, दूसरों को अपनी बात समझाते हैं, वो भाषा है, चाहे हम बोलकर समझाएं चाहे हम लिखकर समझाएं। तो अब जान लेते हैं भाषा के प्रकार। भाषा कौन-कौन से प्रकार की होती है। तो भाषा मौखिक और लिखित भाषा के दो प्रकार होते हैं, दो प्रकार की भाषा हमारी होती है। तो सबसे पहले हम जानेंगे मौखिक भाषा कि मौखिक भाषा कौन सी होती है। जब हम अपने विचार बोलकर दूसरों के सामने प्रकट करते हैं, हम बोलकर बताते हैं अपनी बात और सुनकर दूसरों की विचार को हम समझते हैं कि दूसरा क्या कह रहा है, उसको हम सुनते हैं और सुनकर समझ जाते हैं कि वो क्या कहना चाहता है, और हम अपने विचार बोलकर दूसरों को समझाते हैं कि हम क्या कहना चाहते हैं। उस भाषा को हम मौखिक भाषा कहते हैं। यानी कि जिसमें लिखने या पढ़ने की ज़रूरत हमें नहीं होती, वो हमारी मौखिक भाषा होती है। और दूसरे नंबर हमारे पास है लिखित भाषा। भाषा का दूसरा रूप कौन सा है? लिखित भाषा। तो लिखित भाषा कौन सी हो गई? लिखित भाषा वो भाषा का रूप है जिससे हम कुछ लिखकर अपने विचार दूसरों के सामने प्रकट करते हैं, लिख कर बताते हैं कि ये मैंने लिखा है, मेरे इस मामले में ये विचार है, ये मेरी राय है, ये मैं कहना चाहता हूँ, और दूसरा उसको पढ़कर समझता है, तो वो भाषा हमारी लिखित भाषा होती है। जिसमें लिखा जाता है वो लिखित भाषा, और जिसको हम सिर्फ बोलकर ही किसी को बता रहे हैं वो हमारी होती है मौखिक भाषा। तो इस वीडियो में हमने जान लिया भाषा किसे कहते हैं, भाषा के प्रकार कौन-कौन से हैं। बेटा भाषा आ, हमारे पास लिखित, मौखिक, लेकिन कुछ चीज़ें हम संकेतों के माध्यम से भी बता देते हैं, लेकिन उसको हम
maukhik bhasha में ही शामिल कर लेते हैं। तो भाषा के मुख्यतः दो ही प्रकार हो गए, मौखिक और लिखित, जिसमें हम बोलकर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरा सुनकर समझता है, उसको हम कहते हैं मौखिक भाषा। और जिसमें हम अपनी बात लिखकर दूसरों को बताते हैं और दूसरा उस लिखे हुए को पढ़कर समझता है, उस भाषा को हम लिखित भाषा कहते हैं। तो दो रूप हमने देख लिए, मौखिक और लिखित। हमारी जो भाषा है वो हमारी हिंदी भाषा है,
यानी कि जो बोलकर बताया जाता है वो मौखिक भाषा का रूप होता है, और जिसको लिखते हैं जैसे कहानी, उपन्यास, जिनको लिखते हैं वो हमारा यहाँ पे होता है कौन सा, लिखित भाषा का रूप। तो इससे हमने सीख लिया भाषा किसे कहते हैं, भाषा के प्रकार। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। साथ ही साथ हमारा दूसरा चैनल है, आप उसको भी सब्सक्राइब कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you.